अब यहाँ पे अगर हम देखें, जैसे ही आपकी इनकम थोड़ी सी और बढ़ के हो जाती है बारह लाख रुपए, तो आपका जो old tax regime with investments है और New Tax Regime, इनकी जो income tax है दोस्तों वो ऑलमोस्ट मैच होगी। तो दोस्तों जब आप income tax पे करते हो तो आपके पास दो ऑप्शंस होते हैं, या तो आप Old Tax Regime को चूज करके अपना income tax पे करो या फिर New Tax Regime को चूज करके अपना income tax पे करो। लेकिन दोस्तों टाइम के साथ जैसे कि आपको पता है कि financial year स्टार्ट होता है अप्रैल से लेके अगले साल मार्च में एंड होता है, तो दोस्तों हो सकता है कि आपको कई सारे बोनसेस मिले हैं या फिर आपकी जो सैलरी है वो इंक्रीमेंट हुई है, या फिर ज्यादातर केसेस में हमने ये भी देखा है कि आपने जो है जॉब स्विच किया है और आपको हाइक मिला है। तो दोस्तों ऐसे केसेस में आपकी जो सैलरी है वो कंसिस्टेंटली सारे महीनों में सेम नहीं होती, तो आपको एक प्रोजेक्टेड ईयरली इनकम का फिगर फाइंड आउट करना होता है जिसके हिसाब से आप अपना income tax कैलकुलेट कर सकते हो। दोस्तों income tax कैसे कैलकुलेट होगा financial year 2021 और 22 में या फिर financial year 2022 और 23 में, इसके लिए मैंने अलग से वीडियोस बनाए हैं जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी डाल दूंगा, तो वो वीडियोस भी आप देख सकते हो। लेकिन दोस्तों आज का वीडियो स्पेसिफिकली इस टॉपिक पे बनाया है कि जैसे ही आपकी जो इनकम है वो इंक्रीज होती है एक पर्टिकुलर financial year में, उसके हिसाब से आपका income tax पे क्या इंपैक्ट पड़ता है, क्या income tax ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा, वो हम चेक करेंगे कैलकुलेटर्स के जरिए। तो दोस्तों आपके लिए मैंने एक income tax calculator बनाया है मेरी वेबसाइट पे, जो कि आप बहुत ही आसानी से यूज कर सकते हो, जहां पे आप अपना इनकम इन्वेस्टमेंट्स डालकर चेक कर सकते हो कि Old Tax Regime और New Tax Regime के हिसाब से आपका income tax कितना होता है, और अकॉर्डिंगली आप अपना डिसीजन ले सकते हो दोस्तों कि आपको किस Tax Regime के साथ अपना income tax पे करना है। तो दोस्तों मेरी वेबसाइट पे आने के लिए आपको गूगल पे आना है और सर्च करना है FinCalC ब्लॉग। तो दोस्तों FinCalC ब्लॉग सर्च करने के बाद आपको सबसे पहला लिंक दिखेगा fincalc dash blog dot in, जो कि मेरी वेबसाइट है। यहाँ पे आपको क्लिक करना है और फिर ये वाला होम पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको कैलकुलेटर्स का लिंक दिखेगा, तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको सारे के सारे कैलकुलेटर जो मैंने आपके लिए बनाए हुए हैं वो पेज आपको दिख जाएगा। यहाँ पे आपका income tax calculator, home loan, SIP calculator, PPF calculator और भी कई सारे कैलकुलेटर्स मैंने यहाँ पे ऐड किए हुए हैं और फ्यूचर में और भी सारे कैलकुलेटर्स हम ऐड करते रहेंगे। यहाँ पे आपको income tax पे क्लिक करना है तो एक न्यू विंडो में आपका income tax calculator ओपन हो जाएगा और आप बहुत ही आसानी से इस कैलकुलेटर को यूज कर सकते हो अपना income tax कैलकुलेट करने के लिए। यहाँ पे आप financial year 2022 और 23 सेलेक्ट कर सकते हो। आपकी यहाँ पे एज सेलेक्ट करना होगा आपको, 0 से लेके 60 का हम एग्जाम्पल ले लेते हैं। क्या आप सैलरीड एम्प्लॉय हो या फिर आपका खुद का कुछ बिजनेस है तो आप वो यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अगर आप सैलरीड एम्प्लॉय या फिर पेंशनर हो तो आपको additional standard deduction of rupees fifty thousand मिलेगा Old Tax Regime के हिसाब से। New Tax Regime में आपको कोई भी इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस या फिर डिडक्शंस का फायदा नहीं मिलेगा। तो समझो अगर आप एक सैलरीड एम्प्लॉय हो, यहाँ पे आपको सैलरीड का ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा और फिर इनकम फ्रॉम सैलरी, समझो अगर आपकी इनकम सालाना 10 लाख रुपए है तो 10 लाख का सैलरी आप डाल के यहाँ पे आपका जो income tax होता है old Tax Regime के हिसाब से होता है one lakh six thousand six hundred rupees और New Tax Regime के हिसाब से होता है आपका सेवेंटी एट थाउजेंड। तो दोस्तों इस हिसाब से आप बहुत ही आसानी से इस कैलकुलेटर को यूज़ कर सकते हो अपना income tax कैलकुलेट करने के लिए। इसके अलावा मैंने यहाँ पे डिडक्शंस भी दिए हुए हैं। सेक्शन एटी सी में समझो अगर आपने डेढ़ लाख रुपए ऑलरेडी डाला हुआ है तो यहाँ पे आप डेढ़ लाख रुपए मेंशन कर सकते हो और अपने आप ही आपका जो Old Tax Regime है वो अपडेट हो जाएगा। New Tax Regime में ये जो भी आप डिडक्शंस या फिर इन्वेस्टमेंट्स करोगे उसका फायदा आपको नहीं मिलेगा।
दोस्तों अब तक तो आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई, तो एक लाइक तो बनता ही है, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए ताकि ये वीडियो और भी लोगों तक पहुंचे।
इसके अलावा मैंने यहाँ पे एक्सेल कैलकुलेटर का भी लिंक दिया है, download income tax Excel calculator from here. तो यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते हो एक न्यू आर्टिकल ओपन हो जाएगा जहाँ से आप एक्सेल कैलकुलेटर है वो डाउनलोड कर सकते हो। इस आर्टिकल में मैंने आपको बहुत ही अच्छे से समझाया है कि आपका income tax कैसे कैलकुलेट होता है, किस तरीके से जो स्लैब वाइज डिटेल्स हैं आपके एक्सेल कैलकुलेटर में वो काम करेंगे। तो आप ये वाला वीडियो भी देख सकते हो। यहाँ पे आपको download income tax Excel calculator table of contents में दिख जाएगा। तो जैसे ही आपने यहाँ पे क्लिक किया, जैसे कि आप देख सकते हो ये link download income tax Excel calculator, इस पे जैसे ही आपने क्लिक किया न्यू विंडो में एक्सेल कैलकुलेटर ओपन हो जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो इस एक्सेल कैलकुलेटर को आप अपने कंप्यूटर पे या फिर मोबाइल पे डाउनलोड करके अपना income tax कैलकुलेट करके चेक कर सकते हो।
दोस्तों मैंने आपके लिए एक फ्री एंड्रॉइड ऐप FinCalC बनाया हुआ है जो कि आपको मदद करेगा आपका income tax कैलकुलेट करने के लिए। तो अगर आपको आपके मोबाइल पे income tax कैलकुलेट करना है और ट्रैक करना है मंथली बेसिस पे, तो आप मेरा फ्री एंड्रॉइड ऐप FinCalC डाउनलोड कर सकते हो, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में डाल दूंगा।
अब दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे क्या है कि इस एक्सेल कैलकुलेटर में मैंने आपके लिए ये चार्ट बनाया हुआ है जिससे हम समझने वाले हैं कि जैसी आपकी इनकम इंक्रीज होगी 5 लाख से लेके 10 लाख, 10 से लेके 15 या फिर 20 लाख तक की जैसे ही आपकी इनकम इंक्रीज होती है तो आपका कौन सा बेटर ऑप्शन रहेगा जहां तक आपका income tax calculation का सवाल है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे 5 लाख या फिर उससे कम की अगर आपकी इनकम है तो आपको कोई भी income tax पे करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे ये जो रेड लाइन है ये आपका Old Tax Regime के हिसाब से income tax बता रहा है आपको, और यहाँ पे ये जो ग्रीन लाइन है ये वाला आपका New Tax Regime के हिसाब से income tax बता रहा है। और फिर दोस्तों यहाँ पे एक और एंट्री है ब्लू लाइन की जो कि आपको बता रहा है ओल्ड विद इन्वेस्टमेंट्स, यानी कि Old Tax Regime और 2 लाख की हमने स्पेसिफिक इन्वेस्टमेंट जो है उसको कंसिडर किया है। आप अपने हिसाब से इन्वेस्ट कर सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप सेक्शन एटी सी में या फिर सेक्शन एटी सी सी डी वन बी में या फिर और भी कई सारे इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस है जिसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है, जिन इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस की मदद से आप Old Tax Regime के हिसाब से अपना income tax बचा सकते हो। तो आपके इन्वेस्टमेंट्स कितनी होती है उसके हिसाब से आपका कितना income tax हो सकता है Old Tax Regime के हिसाब से वो आपको देखना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों जैसे ही आपकी इनकम बढ़ती है, जैसे कि आप देख सकते हो Old Tax Regime के हिसाब से आपको ज़्यादा income tax पे करना ही पड़ेगा विदाउट इन्वेस्टमेंट्स। तो ये वाली जो रेड लाइन है ये विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट्स है। ग्रीन लाइन है जैसे कि आपको दिख रहा है जहां पे आपका कोई भी इन्वेस्टमेंट्स मैटर नहीं करेगा तो उस पर आपको कम income tax पे करना होगा कंपेयर टू ये जो रेड लाइन है वो।
और दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये है कि ब्लू लाइन से जब आप Old Tax Regime के हिसाब से कुछ इन्वेस्टमेंट्स करते हो यहाँ पे, जैसे कि हमने 2 लाख का इन्वेस्टमेंट कंसिडर किया है, तो अगर आपकी सालाना इनकम 7 लाख है और आपने इन्वेस्टमेंट किया 2 लाख, जिसके हिसाब से आपका जो टैक्सेबल इनकम है वो हो जाता है 5 लाख रुपीज का, तो इसके हिसाब से tax rebate under section 87 A, जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में समझाया हुआ है income tax calculation के वीडियो में, कि आपको कोई भी income tax पे करने की जरूरत नहीं है अगर ये tax rebate under section 87 A picture में आता है, और ये तब पिक्चर में आएगा जब आपकी सालाना इनकम 5 लाख या उससे नीचे है। तो इसी के हिसाब से अगर आपकी सालाना इनकम 7 लाख है और किसी भी तरह अगर आप 2 लाख का इन्वेस्टमेंट करते हो आपकी टैक्सेबल इनकम 5 लाख या उससे नीचे लाने के लिए, तो आपको कोई भी income tax पे करने की जरूरत नहीं है। अब दोस्तों बात ये आ जाती है कि जैसे ही आपकी इनकम 7 लाख के ऊपर जाती है आपको कुछ ना कुछ income tax पे करना ही होगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो 10 लाख के भी इनकम पे आपका जो income tax है Old Tax Regime के हिसाब से और 2 लाख की इन्वेस्टमेंट के हिसाब से वो थोड़ा सा कम है। अगर हम यहाँ पे अपने कैलकुलेटर में भी देखें तो आपकी 10 लाख की इनकम है यहाँ पे और आपका जो income tax है Old Tax Regime के हिसाब से वो कम है compare to new tax regime के हिसाब से। 2 लाख का इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी यहाँ पे हो गया कि 1.5 लाख आपका सेक्शन 80C में आ गया और स्टैंडर्ड डिडक्शन ऑफ 50,000 आपको ऑटोमेटिकली मिल गया क्योंकि आप एक सैलरीड एम्प्लॉय। अब यहाँ पे अगर हम देखें जैसे ही आपकी इनकम थोड़ी सी और बढ़ के हो जाती है 12 लाख रुपए, तो आपका जो old tax regime with investments है और New Tax Regime, इनकी जो income tax है दोस्तों वो ऑलमोस्ट मैच होगी। तो जैसे ही अगर हम यहाँ पे 12 लाख रुपए डालते हैं, 10 लाख की जगह मैं यहाँ पे 12 लाख रुपए कर देता हूँ, तो जैसे कि आप देख सकते हो 1,17,000 है और यहाँ पे 1,19,600 रुपए है। और अगर हम इसको 13 लाख कर देते हैं तो यहाँ पे जैसे कि आप income tax देख सकते हो 1,48,200 और 1,43,000, तो यहाँ पे थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो गया Old Tax Regime के हिसाब से। तो समवेयर अराउंड 12,50,000 पे अगर आप 2 लाख की इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपका जो income tax है वो मैच होगा। अगर आप 2 लाख की इन्वेस्टमेंट भी करते हो तो Old Tax Regime के हिसाब से आपको सेम income tax पे करना होगा जितना आपको New Tax Regime के हिसाब से पे करना होगा। और फिर दोस्तों उसके बाद जैसे ही आप अपना इनकम इंक्रीज करते हो यहाँ पे आप 2 लाख की इन्वेस्टमेंट से उतना सेव नहीं कर पाओगे Old Tax Regime के हिसाब से जितना आप सेव कर सकते हो New Tax Regime के हिसाब से। जैसे कि आपको दिख रहा है ये ग्रीन लाइन जो है ये नीचे आ रही है। तो अगर हम यहाँ पे अपने कैलकुलेटर में 20 लाख रुपए का एग्जाम्पल कंसिडर करते हैं तो जैसे ही हमने 20 लाख का इनकम डाली, जैसे कि आप देख सकते हो three lakh sixty six thousand six hundred rupees का आपका Old Tax Regime के हिसाब से income tax होता है, जो कि ज़्यादा है compare to new tax regime जो कि है three lakh fifty one thousand rupees. और यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपका जो इन्वेस्टमेंट्स है वो अप्लाई हो गया है। तो इस हिसाब से आपको ये ट्रैक करना होगा कि आपकी ईयरली इनकम कितनी होती है। दोस्तों बहुत सारे लोगों का बोनसेस मिलते हैं आपको, या फिर आपका जो इंक्रीमेंट होता है वो भी पिक्चर में आता है जब आपका financial year चल रहा है। तो आपके हिसाब से कितनी प्रोजेक्टेड इनकम है वो आप यहाँ पे डाल के चेक कर सकते हो।
डिडक्शंस आपका जो भी प्लान्ड इन्वेस्टमेंट्स है वो यहाँ पे डाल के चेक कर सकते हो कि आपका Old Tax Regime या New Tax Regime के हिसाब से कितना Income Tax हो रहा है और उसी के हिसाब से आप अपना ऑप्शन चूज कर सकते हो कि आपको Old Tax Regime के साथ जाना चाहिए या New Tax Regime के साथ जाना चाहिए। दोस्तों कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं कि आपने कौन सा Tax Regime चूज किया है इस financial year के लिए। दोस्तों इसके अलावा आप मेरे बाकी के एक्सेल वीडियोस देख सकते हो। एक वीडियो में मैंने आपको पीपीएफ का इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है, मंथली इंटरेस्ट और ईयरली कंपाउंडिंग, ये मैंने समझाया हुआ है एक्सेल कैलकुलेटर को यूज करके। दूसरे और एक वीडियो में आपके म्यूचुअल फंड्स में एसआईपी यानी कि सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लानिंग के द्वारा और लमसम इन्वेस्टमेंट अगर आप करते हो तो उसमें आपका रिटर्न्स कैसे कैलकुलेट होता है ये भी हमने देखा है। इसके अलावा एसडब्ल्यूपी यानी कि सिस्टमेटिक विड्रॉवल प्लान में आपका रिटर्न्स कैसे कैलकुलेट होता है जब आप मंथली एक पर्टिकुलर अमाउंट जो है वो विड्रॉ करते हो आपके म्यूचुअल फंड्स में, तो वो भी हमने देखा है एक्सेल कैलकुलेटर को यूज करके Examples के साथ। इसके अलावा आपके होम लोन पे आपका ईएमआई कैसे कैलकुलेट होता है, ईएमआई के साथ साथ आपका प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अमाउंट कैसे कैलकुलेट होता है और कैसे आप थोड़ा सा प्री पेमेंट्स करके आपका जो इंटरेस्ट अमाउंट है वो आप बचा सकते हो आपके होम लोन पे, तो ये भी हमने देखा है एक्सेल कैलकुलेटर को यूज करके। दोस्तों ये सारे वीडियोस आप देख सकते हो एक प्लेलिस्ट में जिसका लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिया हुआ है।
तो दोस्तों जैसे कि हमने एक्सेल चार्ट के जरिए देखा, जैसे ही आपकी इनकम इंक्रीज होती है, अगर आप Old Tax Regime को चूज करते हो तो आपको सबसे ज्यादा Income Tax पे करना होता है, प्रोवाइडेड कि आपने कोई भी इन्वेस्टमेंट्स नहीं किए हैं। लेकिन जैसे ही आप थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट करने लगते हो, आप थोड़ा सा अपना Income Tax बचा सकते हो Old Tax Regime में। लेकिन दोस्तों New Tax Regime के साथ, क्योंकि जैसे कि आपको पता है कि ये रिड्यूस्ड tax slab rates हैं New Tax Regime में, तो आपको कम Income Tax पे करना पड़ता है compare to Old Tax Regime के साथ। और दोस्तों इसी के वजह से ये आपकी इनकम और इन्वेस्टमेंट्स पे डिपेंड करता है कि आपको कौन सा Tax Regime को चूज करना चाहिए कम Income Tax पे करने के लिए। और दोस्तों अगर आप 2 लाख का इन्वेस्टमेंट कर सकते हो एक पर्टिकुलर financial year के लिए और उस ईयर में आपका जो इनकम है वो अराउंड साढ़े बारह लाख रुपए तक है, तो दोस्तों हमने ये देखा कि 2 लाख की इन्वेस्टमेंट के साथ और Old Tax Regime के साथ अगर आप कंपेयर करते हो अपना income tax New Tax Regime के साथ, तो उनका दोनों ही Income Tax मैच होता है। और दोस्तों इसी के हिसाब से अगर आपकी इनकम उससे कम है तो आप Old Tax Regime को चूज करके कम Income Tax पे कर सकते हो, या फिर अगर आपकी इनकम उससे ज्यादा है तो आप New Tax Regime को चूज करके आपको अगर कोई भी इन्वेस्टमेंट्स नहीं भी करना है तो भी आपको कम Income Tax पे करना होगा जब आप New Tax Regime को चूज करते हो। दोस्तों ये सारे डिसीजंस आप तब ले सकते हो जब आप मंथली बेसिस पे अपनी जो इनकम है और इन्वेस्टमेंट्स है वो आप ट्रैक कर सको। आप अपने मोबाइल डिवाइस पे भी ट्रैक कर सकते हो या फिर मेरे कैलकुलेटर है जो कि वेबसाइट पे अवेलेबल है उसके साथ भी आप ट्रैक कर सकते हो। तो जैसे कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में कहा, आप मेरा फ्री एंड्रॉइड ऐप FinCalC डाउनलोड कर सकते हो प्ले स्टोर से, जो कि आपको मदद करेगा आपका income tax कैलकुलेट करने के लिए। दोस्तों इस पे अभी तक पचास हजार से भी ज्यादा इंस्टॉल्स आ चुके हैं और टाइम के साथ आपने बहुत ही अच्छे खासे रिव्यूज भी दिए हैं हमें, जिसकी मदद से हमने इस ऐप को इम्प्रूव भी किया है और आगे चल के इम्प्रूव भी करते रहेंगे। तो एक बार इस ऐप को जरूर डाउनलोड करके इसके फीचर्स चेक कीजिए और अपने सजेशंस भी आप दे सकते हो कमेंट सेक्शन में। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल FinCalC TV को। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आगे आने वाली ऐसी वीडियोस आप देख सकें। फिर मिलेंगे किसी और पर्सनल फाइनेंस से रिलेटेड टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए आप ये वाले वीडियोस देखो।